राधे राधे, कैसे हो आप सभी? geojit financial services का right issue ओपन हो चुका है। कंपनी ने कल बोर्ड मीटिंग के अंदर right issue को अनाउंस कर दिया है। तो चलिए फिर देखते हैं इस right issue की रिकॉर्ड क्या फिक्स की गई है, कितना रेशियो इसका रखा गया है, कब से कब तक आर शेयर ट्रेडिंग करने वाले हैं, हमें क्या करना है, इसमें बाय करना है, सेल करना है या क्या करना है, जिसके पास इस कंपनी के शेयर ऑलरेडी है उन्हें क्या करना चाहिए। मतलब इस right issue की रिगार्डिंग आपको ऑल जानकारी, सभी अपडेट्स आज की वीडियो मिल जाएगी। अगर आप इस कंपनी में इंटरेस्ट रखते हैं या फिर आपके पास इस कंपनी के शेयर्स हैं तो आप इस वीडियो को एंड तक कंप्लीट देखेना, वीडियो कोई भी पार्ट में स्किप मत करना। तो चलिए सबसे पहले हम इस कंपनी के फंडामेंटल्स की बात कर लेते हैं। कंपनी का नेम है geojit financial service limited. इस कंपनी का जो स्टॉक प्राइस है वो कल 154 पे बंद हुआ है। अगर हम कुछ पैरामीटर्स की बात करें तो मार्केट कैप चल रहा है 3690 करोड़ का। करंट प्राइस जो है वो उसके वन ईयर हाई से अभी देखिए तो आपके पास 12.8% डाउन ट्रेड कर रहा है। अगर स्टॉक के पी की बात करें 21.9 का स्टॉक का पी चल रहा है, जबकि इंडस्ट्री का जो पी है वो आपके पास 16.8 का है। मतलब स्टॉक जो है वो करंट प्राइस पे थोड़ा सा महंगा है अभी। आरओसी की बात करें तो 18.8% का आरओसी है और आरओई जो है वो कंपनी का 18.6% का चल रहा है। अगर मैं इस कंपनी के सपोर्ट की बात करूँ ना तो उसका 146 से लेके 148 के करीब ये इसका अच्छा एरिया बाइंग करने का। और अभी जो है ना वो स्टॉक 154 पर कर रहा है, मतलब थोड़ा सा डाउन मिलता है ना आपको तो आप इसमें एंट्री ले सकते हैं। 150 के आसपास इसमें एंट्री काफ़ी अच्छा एरिया बन जाता है। अगर हम फाइनेंशियल्स की बात करें तो कंपनी की जो सेल्स है ना वो लास्ट थ्री इयर्स के अंदर 14% ईयरली ग्रोथ शो कर रही है और जो प्रॉफिट है वो लास्ट थ्री इयर्स के अंदर 6% का ग्रोथ शो कर रहा है। मतलब कंपनी का जो बिजनेस है ना उसमें ग्रोथ काफ़ी खास नहीं हो रही है, एक नॉर्मल स्पीड से कंपनी का बिजनेस ग्रो कर रहा है, ये हमें दिख रहा है। अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो उसके अंदर प्रमोटर की जो स्टेक है वो 54.59% का चल रहा है। अगर हम एफ आई की बात करें तो उनका स्टेक जो है ना वो इसमें कंटिन्यू इंक्रीज हो रहा है। आप देख रहे होंगे कि 1.59% से बढ़ते बढ़ते वो 3.37% पे आ चुके हैं। इस स्टॉक के अंदर डीआई से कुछ इंटरेस्ट खास है नहीं है, हालांकि अभी लास्ट क्वार्टर में उन्होंने हल्का सा 0.02% का माल जो है वो ऐड किया है, थोड़ा सा ऐड किया है। और पब्लिक की बात करें तो वहां से जो है उनका माल है निकलता जा रहा है, पब्लिक इसमें कम हो रही है। तो ओवरऑल देखिए तो पब्लिक के हाथ से माल निकल रहा है और एफ आई और डी आई की इसमें एंट्री हो रही है, जो कि एक अच्छा पॉजिटिव इंडिकेशन हो जाता है कि वीक प्लेयर्स के हाथ से माल निकलकर स्ट्रॉन्ग प्लेयर के पास में जा रहा है। सो ओवरऑल बात करें ना, कंपनी का प्राइसिंग ओके ओके है, थोड़ा सा महंगा है बट ठीक है, अभी भी कोई ज़्यादा खास महंगा नहीं है। बिजनेस जो है उसमें ग्रोथ थोड़ी कम लग रही है, प्रॉफिट जो है और रेवेन्यू जो है वो हर साल थोड़ी कम स्पीड से इंक्रीज कर रहा है। एंड उसके अलावा इसके अंदर जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है उसमें काफ़ी अच्छा पॉजिटिव पॉइंट है कि इसमें बिग प्लेयर्स जो है एफ I D I वो इसमें इंटरेस्ट दिखा रहे हैं।
कल जो इसकी बोर्ड मीटिंग हुई थी उससे जो रिजल्ट सामने आया था, जो right issue ओपन हुआ है कंपनी का, उसका सर्कुलर मैंने ओपन कर लिया है। तो यहाँ आप देख रहे हो कंपनी की जो बोर्ड मीटिंग है वो आपके पास 30 सितंबर को हुई थी और जो right issue है उसकी Record Date कंपनी ने 7 अक्टूबर की फिक्स करी है। मतलब 7 अक्टूबर को जिसके पास भी इस कंपनी के शेयर्स होंगे वो इस Right issue में एलिजिबल होगा। इसका मतलब अगर आपने इसमें पार्ट लेना है तो आपको इसको 4 अक्टूबर तक बाय करना होगा। एक बात ध्यान रखना, Right issue में पार्ट जो है आप दो तरीके से ले सकते हो। या तो आप उसकी पेरेंट कंपनी के शेयर्स को पहले से बाय कर लो तो आपको आर ई शेयर्स फ्री मिल जाएंगे, या फिर आप जब आर ई शेयर्स मार्केट में ट्रेडिंग करेंगे, जब वो मार्केट में आएंगे तो आप उस टाइम उसमें बाय और सेल कर सकते हो। क्लियर है? तो अगर आपको, अगर आपके पास इस कंपनी के शेयर्स है 7 अक्टूबर तक तो आपको आर ई शेयर्स जो है वो फ्री मिलने वाले हैं। जो आर ई शेयर्स मिलेंगे ना वो आपको 14 अक्टूबर को मिल जाएंगे और आर ई शेयर्स मार्केट के अंदर 15 अक्टूबर से लेके आपके पास 17 अक्टूबर तक ट्रेडिंग करेंगे। 15 से 17 तक, 15 से लेके 17 तक आपके आर ई शेयर्स मार्केट में ट्रेडिंग करेंगे। अगर आपको आर ई शेयर्स फ्री मिले हैं तो आपको उनको उस टाइम में सेल कर देना अगर चाहो तो आप, या फिर आप उसको होल्ड भी कर सकते हो। आर ई शेयर जो रेशियो रखा गया है इसका right issue का, वो रखा गया है seven ratio six ratio one का। मतलब आपको 6 नॉर्मल शेयर के ऊपर एक आर ई शेयर मिलने वाला है, ये पॉइंट ध्यान रखना। तो आर ई शेयर्स की ट्रेडिंग डेट आपके पास में है 15 से लेके 17 अक्टूबर तक। अब इस टाइम फ्रेम के अंदर आप उसके अंदर बाय, सेल या होल्ड कुछ भी कर सकते हो। अगर आपने इस कंपनी के शेयर्स को बाय नहीं किया था तो आप आर ई शेयर्स को मार्केट से बाय कर सकते हो उस टाइम के अंदर। अगर आपके पास कंपनी के शेयर्स है तो आपको आर ई शेयर्स फ्री मिले होंगे, आप उनको मार्केट में सेल भी कर सकते हो। अगर आप 17 अक्टूबर के दिन खत्म होने पे 17 अक्टूबर के डे एंड तक आर ई शेयर्स को सेल नहीं करते हो, आपके होल्डिंग में रखते हो, तो आपको फिर उसके अंदर Right issue में अप्लाई करना होगा, अदरवाइज आपके वो सारे आर ई शेयर्स गायब हो जाएंगे। Right issue में अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो कंपनी ने मेंशन करी है आपके पास में 23 अक्टूबर की। मतलब 23 अक्टूबर तक आपको आर ई शेयर्स के लिए Right issue में अप्लाई करना होगा। ये अप्लाई किन को करना होता है वो ध्यान सुन लीजिए। जिसके पास इस कंपनी के पेरेंट शेयर्स थे 7 अक्टूबर से पहले, उन लोगों को अप्लाई करना होगा अगर उन्होंने आर ई शेयर्स को मार्केट में सेल नहीं किया तो, या फिर जिन लोगों ने Right issue के आर ई शेयर्स को मार्केट से बाय कर लिया उन लोगों को अप्लाई करना होगा। जिसके अंदर आपको यहां कंपनी ने मेंशन किया है कि आपको उसके लिए 50 रुपीज पर शेयर, 50 रुपीज पर शेयर का पेमेंट और करना होगा, जिससे आपके आर ई शेयर्स जो है वो मेन शेयर में कन्वर्ट हो जाएंगे। अप्लाई करने के बाद में आपको 4 और 5 तारीख के आसपास आपको मेन शेयर मिल जाएंगे, जिसको आप फिर बाद में मार्केट में सेल कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग देखते हुए। सो I hope आपको डेट्स का क्लियर हो गया होगा। फिर भी कोई भी कंफ्यूजन आपके मन में है ना, तो इसका मतलब क्या है कि आपको Right issue के बारे में पता ही नहीं है। तो उसके लिए मैंने एक वीडियो बना रखा है अलग से, जहां मैंने Right issue के बारे में सारे पॉइंट्स क्लियर कर दिए हैं, सब इंपॉर्टेंट जानकारी आपको शेयर कर दी है। एक बार जाके उस वीडियो को जरूर देख लेना। उस वीडियो को मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर रहा हूँ, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। आपको Right issue रिगार्डिंग सारी अपडेट्स, कैसे पैसा बनता है इसमें, क्या होता है क्या नहीं होता, सब कुछ वहाँ आपको जानकारी मिल जाएगी।
फिर भी कुछ भी क्वेरी बची हो आपके मन में तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, आपके कमेंट्स को सॉल्व करने की पूरी कोशिश की जाएगी। चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन आपने कर लिया होगा ताकि आपको आगे भी ऐसी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। टेलीग्राम और WhatsApp को जरूर ज्वाइन कर लेना, न्यूज़ ग्रुप है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, वहां पे मैं आपको डेली स्टॉक्स की न्यूज़, आईपीओ के जीएमपी, सब्सक्रिप्शन की जानकारी, उसके अलावा काफ़ी कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको मिलती रहती है। तो अगर आप स्टॉक मार्केट के अंदर एक्टिवली काम करते हैं तो उन ग्रुप्स को जरूर कंसिडर कर लेना, फ्री ऑफ कॉस्ट ग्रुप है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर रहा हूं। वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना ताकि ये वीडियो जो है वो जिसके पास भी इस कंपनी के शेयर्स हैं उन सभी तक पहुंच जाए और वो टाइम से प्लानिंग कर सके उन्हें करना क्या है। टाइम निकल जाने के बाद अगर वीडियो देखेंगे वो तो फिर वो उनका नुकसान हो जाएगा, वो अप्लाई कर नहीं पाएंगे, उनके आर ई शेयर्स वो सब जीरो हो जाएंगे। तो इसलिए टाइम रहते ही सबको इन्फॉर्मेशन मिल जाए, उसके लिए वीडियो को मैक्सिमम लाइक एंड शेयर जरूर कर देना। सो करते वीडियो का पैकअप, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में ऐसी किसी और इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। राधे राधे।